एमएलए धर्मराज को बड़ा धर्म संकट, कई दावेदार मैदान में, भाई धर्मेंद्र भी चाहते हैं टिकट, कैसे जीते नगर, सवाल बड़ा विकट। नवाबगंज नगरपालिका बाराबंकी जिला मुख्यालय की नगरपालिका है, जिस पर पिछले 10 वर्षों से भारतीय जनता पार्टी का कब्जा बना हुआ है। जिस समय उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार थी, उस समय भी नवाबगंज नगरपालिका पर भारतीय जनता पार्टी का भगवा झंडा लहरा रहा था। यानी Sapa ने प्रदेश में बहुमत की सरकार बनाई थी, पूरा यूपी जीत लिया था, लेकिन बाराबंकी शहर समाजवादी पार्टी नहीं जीत पाई थी। लेकिन इस बार समीकरण कुछ बदले बदले से नजर आ रहे हैं। भाजपा में लाला रंजीत बहादुर श्रीवास्तव को लेकर एक गुट में असंतोष की चर्चा है, वहीं दूसरी ओर Sapa हर हाल में नवाबगंज नगरपालिका पर भी कब्जा करने की कोशिश में है। जिले में अधिकांश टाउन एरिया पर भगवा लहर में भी समाजवादी पार्टी का ही कब्जा है। नवाबगंज विधानसभा के सुरेश यादव उर्फ धर्मराज, जिन्हें जनता ने धर्मराज स्वीकार करते हुए लगातार 3 बार विधायक बनने का सौभाग्य प्रदान किया, वहीं पूरी विधानसभा तो जीत लेते हैं, लेकिन नगरपालिका क्षेत्र में वह लगातार पराजित हो रहे हैं। हालांकि उनकी महत्वपूर्ण भूमिका nikay chunav में भी होने वाली है। Sapa सूत्रों का कहना है कि पार्टी के जिला संगठन के साथ साथ सदर विधायक सुरेश यादव की संस्तुति भी टिकट निर्धारण में बहुत महत्वपूर्ण होगी। जिले के बड़े नेताओं और पूर्व मंत्रियों का भी सुझाव लिया जाएगा, लेकिन सुरेश यादव की विधानसभा में उनकी बात को गंभीरता से सुना जाएगा, क्योंकि वह लगातार यहां से विधानसभा चुनाव जीत रहे हैं। साफ शब्दों में कहें तो नवाबगंज नगरपालिका के लिए समाजवादी पार्टी में वही प्रत्याशी चुनाव लड़ेगा जिसे सुरेश यादव का समर्थन हासिल होगा। यहां पर समाजवादी पार्टी से बड़ी संख्या में दावेदार मैदान में हैं। विधायक के छोटे भाई Dharmendra Yadav एक बार फिर चुनावी मैदान में दावेदार के रूप में हैं। इसके पहले वह Sapa प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन भाजपा प्रत्याशी से पराजित हो गए थे। इसी प्रकार डॉक्टर कुलदीप सिंह Sapa के पूर्व जिला अध्यक्ष भी नगर पालिका चुनाव लड़ चुके हैं और वह भी भाजपा प्रत्याशी से पराजित हो चुके हैं। इस बार दोबारा Sapa से टिकट चाहते हैं। जिला बार एसोसिएशन के अधिवक्ता नरेंद्र वर्मा भी चुनावी मैदान में मजबूती से डटे हैं और जमकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। बड़े नेताओं से भी मुलाकात कर रहे हैं। जिले में राजू प्रधान के नाम से मशहूर राजेश प्रताप सिंह भी समाजवादी पार्टी से लंबे समय से जुड़े हुए हैं और नगरपालिका चेयरमैन का चुनाव लड़ने के लिए टिकट का संघर्ष कर रहे हैं। इसी तरह जिले के चर्चित राजनीतिक परिवार से जुड़े सुरेंद्र सिंह वर्मा भी पूरी ताकत लगा रहे हैं। वह नवाबगंज से पूर्व में विधानसभा चुनाव भी लड़ चुके हैं। सुरेंद्र वर्मा पूर्व मंत्री संग्राम सिंह वर्मा के छोटे भाई हैं, जो कि स्वयं नवाबगंज विधानसभा से विधायक रह चुके हैं और सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। सुरेंद्र वर्मा को भी चुनावी रणनीतियों का विशेषज्ञ माना जाता है। वह कई बार अपनी धर्मपत्नी को जिला पंचायत अध्यक्ष भी बना चुके हैं और स्वयं ब्लॉक प्रमुख भी रह चुके हैं।
नरेंद्र वर्मा और सुरेंद्र वर्मा दोनों कुर्मी समाज से आते हैं। मुस्लिम समाज से ताज बाबा राइन भी सुरेश यादव पर टिकट का पूरा दबाव बनाए हुए हैं। मुस्लिम समाज के लोग चाहते हैं कि इस बार मुसलमान प्रत्याशी समाजवादी पार्टी की ओर से लड़ाया जाए, क्योंकि मुसलमानों के दम पर समाजवादी पार्टी कई बार नवाबगंज जीत चुकी है। ऐसे में ढेर सारे तर्क हैं, कुछ कुतर्क भी हैं। सुरेश यादव उर्फ धर्मराज के सामने बड़ा धर्म संकट है। अपनी विधानसभा जीतते रहे हैं, लेकिन शहर में नगरपालिका हारते रहे हैं। अब उन्हें नगरपालिका को भी जीतकर अखिलेश यादव के सामने अपनी काबिलियत को साबित करना है। ऐसे में धर्म संकट इस बात का भी है कि धर्मराज किसकी ओर हाथ बढ़ाएं। सगे भाई को दोबारा मौका दें, अपने छोटे भाई Dharmendra Yadav की मदद करें या फिर नई चुनौती भाजपा के सामने पेश करें। Bureau report, the Indian opinion.